चलो आज डंब शिराज खेलते हैं यह डंब शिराज क्या होता है इसके दो ग्रूप होते हैं एक आदमी इशारे से कोई चीज या फिर्म का नाम अपने ग्रूप को समझाता है और उनको बताना होता है कि वो क्या बताना चाहता है मुझे डम शिराज बहुत अच्छा गीम लगता है बहुत बजा आता है चोर चोर पकड़ो अरे कोई पकड़ो ती वो देखो चोर मम्मी का पर्स लेकर भाग रहा है रुप जाओ रहा है चोर अंकल वो पर्स वापस कर दो चोर अंकल अभी फिरुक जाओ मैं सपना देख रहा हूँ यह बच्छा इने तेजी से साइकल कैसे चला सकता है यह बच्छा यह बच्छाओ प्लीज बचालो बचालो ठीक है जाओ आज के बाद फिर चोरी मत करना और पूलीस को देदूंगा यह तो बतादो तुम हो कौन अच्छाई का दोस्त पुराई का दुश्मन नाम है वीर, वीर दार अबबद। फैंकियो वीर, तुमने पर्स कैसे छीन लिया उससे? छीना नहीं आंटी, उसके हाथ से गिर गया और मैं लेकर आ गया गोड़ बॉइ वीर, तुमने बहुत अच्छा काम किया है बाई बच्चो, बाई चिन्टू कहा है? पता नहीं कहा है, लेकिन अभी बुलाता हूँ तक दिना दिन दिन, तक दिना दिन दिन कौन सा काम अधूरा है, बोलो मेरी बिन अपने नाना से मिले हुए सोचो हो गए कितने दिन नाना जी, आप कब आए? चिन्टू जिन, जेल से लेडी जिन भाग गई है तुम्हें याद होगा जब वो जिन पुलीस से छुपके भाग रही थी तो तुमने ही उसे देख के पुलीस को खबर की थी और उसे जेल हो गई थी पानाना जी, मुझे याद है जिन पुलीस उसे डून रही थी और वो भागती हुई आई और एक कुए में छुप गई थी मैं वहाँ खेल रहा था मैंने उसे छुपती लेके जिन पुलीस को गड़ा लिया था जब पुलीस उसे पकड़ के ले जा रही थी तब वो चीक-चीक के कह रही थी जिन्टू मैं वापस आऊंगी और तुम्हाई सारी शक्तियां छीन लूँगी मैं बदला लूँगी जिन्टू मैं बदला लूँगी मैं इरी पावर्ज वापस करो औरना पहाँ जी होगी अब पुरा होगा कि डॉण की पावर में कतना असर है वा छॉल्भि वा देखा जीन्टू ऐसे लड़ते हैं, डरने से कोई काम नहीं बनता अगर चुलबुल लड़ सकता है तो तुम तो जिन हो चुलबुल, तुम बहुत बहादूर हो, अब पहले लड़ूंगा तुम अगड़म बगड़म इकड़म तिकड़म आलम फालम दम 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 बोल के अपने बदन के सामने हाथ से पावर खीचने की कोशिश करो मेरी पावर्स का मैजिकल बॉल निकल की तुम्हारी हाथ में आ जाएगा फिर मैं उसे ले लूँगा पहले यहाँ से घर चलते हैं, फिर ये सब करेंगे फिर, तुम लोग कहां थे? दादा जी वो लेडी जिन आ गई है, और जिन्टू के पीछे पड़ी है, उसे जिन्टू की पावर्स ठाहिए वाह, ये है जिन्दगी, जब चाहो गाजर खाओ, जैसे चाहो गाजर खाओ, लाल हरी नीली पीली मल्टी कलर गाजर खाओ चुलबल बस करो ये शुआफ, और हाँ, एक बत सुनो, वो फिर से भेस बदल के आ सकती है, अगर किसी को किसी पे शक हो तो उसके सामने मत बोलना, हम लग डमशिराज में बात करेंगे, ताकि उसे पता नहीं चले कि हमें उस पे शक हो गया है मुझे डमशिराज केलना नहीं आता, फिर भी मैं कोशिश करूँगा, ये सब चुलबल कैसे कर रहा है तुम तादा जी को सब बताओ, मैं बाहर देख के आता हूँ, वो फिर से तो नहीं आ गई रास्ते में मताओ, चलो हटाओ तुम्हें भारी पड़ेगा दोस्त अई पड़ी के पंपा, सरो जी, बचाओ चुलबल ये सब ठीक करो, तुम भे जिन्टू की तरह बिहेव कर रहे हो, चल्दी सब ठीक करो, और अपनी पावर्स जिन्टू को वापस करो तुम मेरे अंदर से पावस निकाल के वापस जिन्टू को दिलवाना चाह रहे हो, ताकि तुम उसे वापस ले सको, लेकिन मैं उल्लू बनने वाला नहीं, लेडी जिन्टू, बाई बाई चल्ओ, आज हम लोग सब हाइड एंसी खेलते हैं, मैं भी खेलूंगा, नहीं तुम अमारे साथ नहीं खेलोगे, नहीं खेलने दोगे, तो तुम जहां भी छुपोगे, मैं सब को बता दूँगा, ओके बंटी आओ, तुम भी खेलो, चल्आ, तुम सब से पहले गिन्ति-ग किनो हम खुकते हैं ओके देखना एक मिनिट में तुम सब को ढूलूंगा वान टू थी और फाइब सेख्स सेवन एक ना रहा हूं हुँ चल्बूर तो कार में है वो पकड़ा जाएगा कार ही कायब कर देता हूं अग्डम बग्डम आलम फालम इकडम तिकडम तम दमादम कर वापस लाप परन अभी इसी समें हुआ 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 हो पापा श्राइड रहा हूं शायद मैं कोई सपना देख रहा था बाई बाई बेटा बाई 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 जलो चलो अब तुम गिंती की नौ चलो तुम अलग चुपो मैं ऐसी जगे चुपूंगा कि कोई नहीं ढून पाएगा मैं तो इस खेल में स्पाथ हूँ मैं भी देखता हूँ तुम कैसे चुपोगे और कहा चुपोगे अग्रम बग्रम आलम फालम इकडम तिकडम दम दम आदम यह क्या अगा यह पूरा अगा अगा हाँ हुआ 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 मैं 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 इस सूट से तुम बिजली की स्पीड से एक जगा से दूसरी जगा सकते हो इसका नाम है लाइटनिंग सूट तुम वीर को चारो तरप से लेजर से मादना और तुम्हारी स्पीड की वजा से वीर तुम्हें देख नहीं पाएगा और वो खत नौँ हो जायेगा हाहा यह जीनियस बॉस भाएगा यह काम करता है बॉस यूँर जीनियस बॉस बॉस जीन पता हुआ अब भसकित करो कुशे को खतम करना है मुझे अपह आएएज परेंपरेंड तेरी थे लोगी है किया है? परोबोबॉय शूपन! परोबॉय शूपन! मिस्टर चट्ड़ कार को कंट्रोल कीचिए मिस्टर चट्ड़ कार को कंट्रोल कीचिए मेरे प्रेट्ट्ट्वेल हो गये तेंक्यो रोबोबोई रोबोबोई हमें आटोग्राफ कोगे पीज़ा यहने सब देख लिया आने दो वीर को अज पूरे पुरसत गंज को पता चल जाएगा के वीर ही रोबोबोई है हर बच्ची के अंदर रोबोबोई होता है है न जिन्टू अगर तुम अच्छाई के दोस्त बनो और बुराई के दुश्वन तो तुम भी रोबोबोई बन सकते हो क्या सच तुम मुझे उनलू बना रहे हो हम सच कहा रहे हैं बंटी ओके आज से मैं अच्छाई का दोस्त हूँ और बुराई का दुश्वन मैं तो रोबो बॉय बना ही नहीं मेरी रोबो बॉय वाली ड्रेस कहा है तुम अभी खड़े हो ना तुमने फिर्मों में देखा होगा कि जब कोई भी सुपर हीरो भागता है तो भागते हुए उसके ड्रेस चेंज हो जाती है अब ही मैं भागना शुरू करता हूँ अगर मेरी ड्रेस चेंज नहीं हुई तो देखना तुम लोगों को मैं अगड़म बगड़म आलम फालम इकड़म तिकड़म दम दमादम यहू बंटी इन पौधों को बड़ी मुश्किल से लगा के बड़ा किया जाता है और तुम इने तोड़ रहे हो इनमें भी जान होती है दुबारा इने कुछला तो प्रिंसिपल सर से शिकायक कर दूँगा मैं कुछ भी करूं तुमें उससे क्या हा फिर कुछ लेगा हमें बोल ब वीर सर ने हमें ड्रामा कॉंपिटिशन में पार्टिसिपिट करने को बुलाया है हम इस ड्रामा में पूरी जी जान लगा देंगे यह इंसान, मत कर तू अभीमान, मत काट इस जंगल को, इन पेड़ो में भी है जान वाव वाव वीर, तुम कितना अच्छा डायलुक्स पोलते हो, इस ड्रामे का हीरो तो तुमें ही बन हाँ सौरी एमली, ड्रामे का हिरो तो बंटी होगा और इस प्ले के हिरो का नाम भी हिरो है सब एनिमल्स उसे हिरो कहते है थांक यू सार वीर एक पेड़ बनके स्टेज पे खड़ा रहेगा इसे पेड़ों से बहुत प्यार है सर आपने इसे अच्छा रोल दिया है वीर अपने दोस जिन्टू और चुल्बुल को भी ला सकता है चुल्बुल के आने से एक रियल एनिमल का फील भी आ जाएगा बाकि सब एनिमल्स के कॉस्ट्यूम पहनेंगे जिन्टू को गुरिल्ला का रोल दे सकते उसका बदन उस रोल के लिए परफेक्ट है बंटी चलो यह वाला डैलोग बोल के सुनो ए मुर्ख इंसान छोड़ो अपना अभीमान मत काठ ये जंगल इन पेडों में भी है जान है अभीमान छोड़ अपना इंसान इसमें भी है जाज़ोर और इंसान पंटी क्या बोल रहे है तुम, एक छोटा सा डैलोग भी नहीं याद रहता ये डैलोग तो वीर ही अच्छे से बोल सकता है बोल के दिखा, इतना असान भी नहीं है ए पुर्क इंसान, चोड़ अपना अभिमान, मच काटिये जंगल, इन पेडों में भी है जान सार, मुझे पुरी स्क्रिप्ट याद है ठीक है, ठीक है बच्चों आज सबको एक-एक पीगी बैंक दिया जाएगा उस पीगी बैंक में आप लोग अपने दोस्तों, परोसियों, जान पहचान वालों से डोनेशन लेकर आएंगे ये पैसा उन बच्चों की किताबों और स्कूल फीस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा जो पढ़ना लिखना चाहते हैं लेकिन जिनके पास पैसे नहीं है आई बात समझ में बच्चो ये पीगी बैंक तो बहुत छूटा है लो मुझे दो ये पीगी बैंक तुम्हारे किसी काम का नहीं मुझे कम से कम दो तीन चाहिए एक पीगी बैंक से मेरा मन नहीं भरेगा वीर वो देखो बंटी मेरा पीगी बैंक ले गया बंटी उनका पीगी बैंक वापस करो आओ हिमत है तो ले लो प्लिव सकति में मया गल्भ अपkin वह पीगी बैंक वापस कर दो, कहा नहीं वह पीगी बैंक वापस कर दो, आज मौका मिला है, वीर की अच्छी धुलाई कर दो, यहां कोई नहीं है यहिए कर दो, पी पमााााँ प्राइट्यू वीर अपना ध्यान रखना फोन करना अपना हाल जाल बताते रहना दादाजी बस कर ये हम सिर्फ एक दिन क्ले जंगल सफारी जा रहे हैं सुबह जाके रात तक वापस आजाएंगे फिर भी चिंता तो होती है ना पेटे सौरी दादाजी जब आप मुझे सचमुच इंसान हूँ तो मेरे लिए इंसान ही हो वीर मेरे जिगर के टुकड़े हो लो अब नाश्ता कर लो वीर मैं तुमसे एक बार भी नहीं कहूंगा कि मुझे अपने साथ जंगल सफारी ले चलो क्यूंकि तुम मना कर दोगे इसलिए मैं और जिंटु कुद ही वहा ज हमसे पैसे माग रहा है हां हम पैसे देते नहीं देते हैं हां है कोई रोपा उन है जो और जो और वो मेरे रुपाई देते हैं तुम बसमें जाके बैठो मैं अभी आया Robo बोइशूच आँ जाँ जाँ उस टुकान दार के पैसे वापस करो यह वीर कहां चला गया यह वो आता ही होगा ककर सर एक बार उसे छोड़ के आ जाएंगे तो दुबारा लेट नहीं होगा बस द्राइवर बस चलाओ चलाओ पैसे है थैंक यू रूबो बाई मिस्टर ककर नेक्स तर्णिंग पर वीराप का बेट कर रहा है उसने लेट आने के लिए सौरी बोला है रूबो बाई मेरा नाम जांता रूब के लबो बाई बॉस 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 बीर स्कूल की तरफ से जगडल सफारी जा रहा है बॉसकी स्कूल वाले कितने अक्षे हैं और एक आप हैं आप हमें कभी कही नहीं ले जाते तुम हमेशा छोटा ही सोचते हो मेरे तेश दिबाग में उससे भी तेश आइडिया आ रहा है